एक रागनी और आप सभी के बीच में, और ये होगी किरसन और सुदामा के किस्से की. मुत्ता उस समय से होगा, कि मिस्त्रानी बार बार सुदामा जी को समझाने लगी, कि आप अपने बच्पन का यार कृष्ण बताते हो क्यों ना तुम उस कृष्ण के पास में चले जाओ मिस्रानी के पार बार कहने पर सुदामा जी अपने बच्पन के यार के पास में चले जाते है दो तिन रोज का समय वहां पर गुजारते है एक रोज जब आने का समय होता है तो किस प्रिकार से रास्ते में चलते हुए सुदामा जी स्री कृष्ण कनहियां से कहने लगे कि आज मेरे यार ने मुझसे ये भी नहीं पूछा कि मैं उसके दरवाजे पे क्यूं आया हूँ किस प्रिकार से क्या कुछ कहते है कि यारी तो बहुत दूर की बात है तुझे तो यारी का मतलब तक नहीं पता क्या कुछ कहते हैं कैसे कोस्त से हो चलते हैं सुनेगा बाकी हवाला रागवी में कहा है हेर यारी के घरे दूर बताए हेर यारी कहो किस धाले तने हेर दमडी तलके दई को नदिया बात में नुटालतने तमडी तलके दई को नदिया बत नमें हिदालतने हर यारी के धरे दूर मताए यारी के धरे दूर मताए तमडी तलक तई को न दिया पात में लिटालत ने तमडी तलक तई को न दिया हात में लिटालत ने मुझे आने का कारण भी नहीं पूछा कि मैं तुम्हेरे दर्वाजे पे क्यों चल करके आया हूँ क्या कुछ कहते है पहली कली में क्या लिखा वाला कैसे? वर लेन देन ने कुछ ना दोरे लेकर प्यार चलिया आया बेज दिया मेरी मिसराणी ने नियू में यार चलिया आया हेर अन धन कीते सवाभा होसे वे दिये लब्ते चार तने दमडी तलकर दई को न्या दिया पापा मेरे तार तने आईए महरवानों बड़ी बहतरीन बात आपके बीच में और पूरा जोर लगा के सुनाई जा रही है मेडम राधा चोधवी की तरब से एक मेरे भाई रागनी प्रेमी इस रागनी का सो रुपैसे सम्मान करके गए हैं मैं भाई का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ धन्यवाद आईए मेडम राधा चोधवी न्यों कहने लगे सुनामा जी कि यह सारा जग तुझे भगवान के नाम से जानता है तु भगवान है तु इंसान के मन की बात पल भर में माफ लेता है कि इस इंसान के मन में क्या कुछ चल रहा है तुने मेरे मन की एक बार नहीं पूछी क्या कुछ कहते हैं दूसरी कली के माध्यम से सुरेगा वला रहे है कहते है तेरे सामी तही गई ना तेरे सामी तही गई ना बहुत घणा में सरमाया दुनिया कहे भगवान तने पर तेरा भेद नहीं पाया तेरा गरत चले पाँछे अपना बहुत घणा मन समझाया गर जाके तेरी भावज पूछे महारी खातर के ल्याया फिर जब वो खाली पल्ला देखे तेन लाग जागा लेतने वो दमडी तलके दई को जादिया वो तमे हिटा आलतने वो दमडी तलके दई को जादिया वो तमे हिटा आलतने झालतने यह वो ख्याद यजाद आलतने और सजनों इस बहत्रीन रागनी पर आज सभी आपको विजुत भी है बड़े भाई अनिल यादब जी पालावास उनके निविदन पर हम सब आज यहां पर एकत्रित हुए हैं उनके इस कारकन में आज अपने भारी भरकम सरदारी के साथ पहुचे हैं इस्वर पंडित जी कारवली तालिया मजाकर के स्वागत करिएगा कारवली से जो साती आये हैं और 100 रुपध प्रूसकार आज के इस कार्कम में राधा ने स्रागनी पर हमें कि दिया नीय पंडिजीं के जो भी साथी यहूं हो तली के हमजा करके शागत करी येगा कि यहां करें से हद से जादा करें से हद से जादा जुष ने भी अभी माने करया तु राजन से मैं राजन से मैं पागल हो गया तन निरदन का न ख्याल करया कुछ डूब गई मेरी मिसरानी जो यू है मैं बिरान करया जिन्दगी भर तक भूलू को न्या जो तन आदर मान करया भेरें अपनी ते में कहना पाया उस गेरा प्रेम का जाले तने दमडी तलके दई को न्या दिया तमे हिटार तने ओ धमडी तलके दई को न्या दिया बता में हिटार तने में कहने लगें सुदामा जी कि आज मैंने यारी दोस्ति सब कुछ देख लिया लेकिन आज मुझे पताला क्या कि संसार के अंदर कोई किसी का नहीं होता सब मतलब के होते हैं क्या कुछ कहने लगें सुने का अंतिम कली में क्या कह दिया वाला हेरा इपतया के लगा समाधी आम हरी हर रत्ना है देख लिया दुनिया का धंदा जान लिया एक सपना है देख लिया दुनिया का धंदा अर जान लिया जब सपना है हेर दुरवल हो गया सरीर मेरा न्यो रंज फिकर में खपना है लिया देखता मासा जूटा रासा ना कोई जगत में अपना है लिया देखता मासा जूटा रासा कोई जगत में अपना है हेर जगनाथ मत फिकर करे रे ले सत्गुर आप सम्हा ले तने तमडी तलके कही को ना दिया बातों में इटार तने तमडी तलके कही को ना दिया बातों में इटार तने को ना दिया बातों में इटार तने